बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Springfields School Masabtank से मैं उर्दू मौलिमा। तो बच्चों, आज हम page number 74 reader work करेंगे। बिट नंबर टू पर अलिफ हिस्से अलिफ सबक पढ़कर हस्ब ज़ैल किरदारों के ताल्लुक़ से दो या तीन मुकालमे लिखिए। ये काम आपको करना है क्योंकि इसके मुतालिक मैं आपको चाहे तो बता सकती थी, लेकिन सबक को कितना समझा आपने इस बारे में मुझे समझ में आएगा करके ये आज ही के आज ही फॉरवर्ड कर दीजिए। उसके बाद थर्ड बिट है, ज़ैल के जुमले पढ़िए और बताइए कि जुमले किसने किससे कहा, इनके जदवल में लिखिए, इनके नाम जदवल में लिखिए। यहाँ पर कुछ वर्ड्स दे दिए गए हैं, मतलब जुमला का दे दिया गया है और किसने किसको कहा इस बारे में बताना है। तो यहाँ पर ये एक बार आप देख लीजिए, पढ़िए ताकि सबक और अच्छे तरीके से आपको समझ में आ जाए। पेज नंबर सेवेंटी फोर फिर से दोबारा कह रही हूँ मैं आपको, का तहरीरी काम आपको मुकम्मल करना है। ये फर्स्ट वाला बॉक्स आपको मुकम्मल करना है, सेकंड वाला इंशाल्लाह मैं पीडीएफ भेज दूँगी ताकि आप करते वक्त ये पढ़ते हुए लिखें तो आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। Next page number seventy five, यहाँ पर एक स्टोरी, छोटी सी स्टोरी दी गई है जिसमें बताया गया है, एक कहानी बताया गया है और उससे मुतालिक आपको ब्रैकेट्स दे दिए गए हैं, उसमें सही जवाब लिखना है। एक बादशाह था, इसे शेर व शायरी से बड़ी दिल-, दिलचस्पी थी। इसने एक दिन सभी शायरों को दरबार में बुलाया और कहा, मेरी तारीफ़ में जिसने जो कुछ लिखा है सुनाए। एक शायर उठा और आगे बढ़कर इसने अपनी नज़म सुनाई। दरबारियों ने इसकी बड़ी तारीफ़ की। बादशाह ने इसे एक हीरा इनाम में दिया। उसके बाद दूसरे शायर ने अपनी नज़म सुनाई। दरबारियों ने इसकी भी तारीफ़ की। बादशाह ने भी इसे एक हीरे में इनाम में दिया। इसी तरह शायर, सारे शायरों ने अपनी अपनी नज़में सुनाई और हीरे इनाम में लेकर खुशी खुशी बैठ गए। लेकिन फ़िरोज़ नामी एक शायर अपनी जगह बैठा रहा, इसने कुछ नहीं सुनाया। बादशाह ने पूछा, तुमने क्या लिखा है, सुनाओ। फ़िरोज़ ने कहा, अगर बादशाह सलामत मेरी जान बख्श दें तो, मतलब जान, अ, बख्श दे, उसको ज़िंदा छोड़ दे तो मैं सुनाऊंगा। बादशाह ने फ़ौरन कहा, जाओ, तुम्हारी जान बख्श दी गई, सुनाओ। तब इसने कहा, ऐ बादशाह सलामत, आ-, आप आलिम और अक्लमंद हैं, शायरों की इज़्ज़त करते हैं, लेकिन घोड़े और गधे एक ही अस्तबल में नहीं बांधे जाते। घोड़े और गधों की रहने की एक ही जगह नहीं होती। घोड़ों को अलग मुकाम पे रखा जाता है जिसको अस्तबल कहा जाता है, गधों को ऐसे ही छोड़ दिया जाता है। इसी तरह इसने बादशाह की बहुत सी कमज़ोरियां गिना दी। तमाम दरबारियों ने सोचा कि इस शायर की खैर नहीं, ज़रूर मारा जाएगा। मगर लोग उस वक्त हैरान हुए। जब, जब नज़म सुनने के बाद बादशाह ने फ़िरोज़ को एक इनाम दिया। दूसरे दिन जब तमाम शुरा अपने हीरों को जौहरी के पास ले गए तो पता चला कि सबके सब हीरे नकली और सिर्फ फ़िरोज़ का हीरा असली है। अगले दिन बादशाह की इजाज़त से किसी ने दरबार में सवाल किया तो बादशाह ने मुस्कुराकर जवाब दिया, इसमें ताज्जुब की क्या बात है, जिसने झूठी तारीफ़ की उसने झूठा हीरा पाया और जिसने सच्ची बात कही उसने सच्चा हीरा मिला। तो इसी तरह से यहाँ पर आपको कौसैन जो ब्रैकेट दिया गया है उसमें बादशाह को शेर व शायरी से दिलचस्पी थी। सिर्फ मैं जवाब बताऊंगी बा-, बादशाह आलम से।
बादशाह आलिम था, बादशाह अनपढ़ था, बादशाह नासमझ था, बादशाह रहमदिल था, यानी बादशाह आलिम था। फ़ेरोज़ ने कहा कि अगर बादशाह सलामत मेरी जान बख्श दे तो मैं सुनाऊँगा। फ़ेरोज़ दिलेर था, हिम्मत वाला था। फ़ेरोज़ ने कहा घोड़े और गधे एक ही अस्तबल में बाँध देते मैं अस्तबल में बाँध देते हो। मतलब किसने किसको कहा ये? फ़ेरोज़ ने कहा कि बादशाह को कि अगर घोड़े और गधे एक ही अस्तबल में नहीं बांधे जाते, इसी तरह एक ही जगह पे अच्छी और बुरी शायरी नहीं सुनाई जाती। अगर आप मेरे को बुरी शायरी मतलब हकीकत से बयान करने के लिए, हकीकत के रूबरू करना चाहने के लिए कुछ मैं गलत बात भी कहूँ तो आप मुझे माफ़ कर देंगे तो मैं ये बात सच्चाई आपको बयान करूँगा। उसके बाद फोर्थ वन है, बादशाह ने कहा जिसने सच्ची तारीफ़ की इसे असल हीरा मिला। Next page number seventy six. Jail के जुमलों को पढ़िए और खशकशीदा अल्फाज के माने कौसैन में लिखिए। ये बंगला बंगला राशिद की मिलक है। मिलक मतलब जायदाद। खालिद अपनी कामयाबी की खबर सुनकर फिरते मसरत से झूम उठा। फिरते मसरत बेइंतहा खुशी। वकील अदालत में मुलजिम से जुराह करता है। जुराह करना, सवालात करना। वक्त मुकर्ररा पर टैक्स अदा ना किया गया तो ताउन अदा करना पड़ेगा। ताउन मतलब जुर्माना या फिर सूद या फिर टैक्स वगैरह मैंने कहा था आपको। रिवायत हिलाल की तस्दीक के लिए दो आदमियों की शहादत ज़रूरी है। शहादत के माने गवाही। तो इसी तरह यहाँ पर आपको पेज नंबर सेवेंटी सेवन पर आ, कुछ दिए गए हैं वाहिद जमा। ये यहाँ पर जो बिट नंबर वन है हस्ब ज़ैल मुहावरों को जुमलों में इस्तेमाल करते हुए मतलब लिखिए। ये मैं आपको पीडीएफ बनाकर भेज दूँगी, एक बार आप लोग पढ़ लीजिए। वाहिद जमा और माने मुलक मुमालिक देश, मिलक इमलाक जागीर जायदाद, मलक मलाइका फरिश्ता, मलिक मलिक मलूक बादशाह। इसी तरह यहाँ पे हमारा हिंदुस्तान, हमारा मुल्क हिंदुस्तान है, वो जो दीगर ममालिक से अच्छा है। मेरे वालिद के पास इमलाक बहुत है, जायदाद, लेकिन ये घर मेरा मिलक है। मिलक मतलब मेरी जायदाद है। अल्लाह हम अल्लाह हमदो सना के लिए मलाइका को अल्लाह ने हमदो सना के लिए मलाइका को पैदा किया। एक मुल्क मलक का नाम मलिकुल मौत है, जिनका काम रूह कब्ज़ करना है। इस जहाँ में बहुत सारे मलूक गुजरे हैं, इनमें एक मलक हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमतुल्लाह अलैह जो इंसाफ के पैकर थे। इसी तरह यहाँ पे मौसूफ़ और सिफ़त के बारे में बताया गया है, ये देख लीजिए एक बार। खुशबूदार फूल, फूल मौसूफ़, इमारत मौसूफ़, दीवार मौसूफ़, आदमी मौसूफ़, किताब मौसूफ़। जो चीज़ की बारे में मतलब उसके बारे में ख्याल करना, जो चीज़ पाई जाना, वो हम लोग को मौसूफ़ कहलाएगी। सिफ़त यानी फूल की खुशबू में खुशबू है। सिफ़त क्या है फूल की? खुशबू है। इमारत क़दीम भी है हो सकती, जदीद भी हो सकती। दीवार ऊँची भी हो सकती, नीची नीचे भी हो सकती। आदमी बूढ़ा भी हो सकता, जवान भी हो सकता, ठीक है ना? हम्म, किताब अच्छी भी हो सकती, बुरी भी हो सकती। मतलब किसी की खसूसियत को बताना, जैसे दही खट्टा भी हो सकता, मीठा भी हो सकता, बोर्ड नीला भी हो सकता, काला भी हो सकता वाइट भी हो सकता, आसमान नीला भी हो सकता, सफ़ेद भी हो सकता। तो इसी एतबार से यहाँ पर जिस चीज़ को हम जानते हैं, पहचानते हैं, उसकी हकीकत से वाकिफ़ रहते हैं, जिसको हम महसूस कर सकते हैं, वो है मौसूफ़ और उसकी खसूसियत को बताना सिफ़त कहलाएगा। हैदराबाद शहर में जदीद इमारतें पाई जाती है, सिफ़ात लिखिए। मेहनती तलबा हमेशा कामयाबी से हमकिनार होते हैं। बाग़ में खुशनुमा फूल खिले हैं। अच्छा इंसान अच्छी किताबों का मुतालिया करता है। मुखलिस तलबा वक्त पर स्कूल आते हैं। उम्मीद करती हूँ कि तमाम ये आपको समझ में आ गया होगा। अगर इसके बावजूद कुछ ना समझ में आया तो मौलिमा से राब्ता करके आप अपने सवालात का हल जान सकते हैं। जज़ाकल्लाह खैर।